Hi everyone, आज जो हम disorder पढ़ने वाले हैं वो है somatoform disorder Somatoform में जो somato है वो Greek word से derived हुआ है जिसका मतलब होता है body, मलब शरीर तो ये एक ऐसा disorder है जो हमारे body से related है जिसमें हमें physical symptoms महसूस होते हैं physical symptoms मतलब या तो हमें pain महसूस हो रहा है बहुत जादा दर्द हो रहा है कहीं पर या एक या बहुत जारी जगे दर्द हो रहा है या फिर shortness of breath हो रही है, मतलब सास की कमी हो रही है तो ये सब कुछ symptoms है, physical symptoms जो हमें महसूस होते हैं इसमें लेकिन जब हम test कराने जाते हैं तो हमें इसका कोई cause पता नहीं चल पाता है कि ये सब दर्द क्यों हो रहा है या ये सब symptoms क्यों हो रहा है हमें इसका कोई reason पता नहीं चल पाता है जो भी test हैं, जो भी findings होती हैं, lab test वगर होते हैं वो सब normal आते हैं, मतलब वो ये दिखाते हैं कि हमें कोई problem है ही नहीं लेकिन असल में हम उन चीजों को महसूस कर रहे होते हैं और बहुत जादा वो level पे महसूस कर रहे होते हैं और जब यही चीज बहुत time तक चलती रहती है, हमें ऐसा बहुत जादा pain हो रहा है जब वो हमारी daily functioning में, daily activities में effect करती है, वो ही चीज तब वो एक disorder बन जाता है तो अगर हमें इसका meaning देखें So these are conditions in which there are physical symptoms in absence of physical disease तो जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें आपको physical symptoms जो हैं, वो महसूस होते हैं लेकिन exactly कोई physical आपको disease या बिमारी नहीं होती है The person has psychological difficulties and complaints of physical symptoms for which there is no biological cause मतलब आपको psychological difficulties होती हैं क्योंकि जब भी आप test कराने जाते हो, तो आपको यही पता चलता है कि आपको सब reports normal है, सब test normal है तो इस वज़े से आपको बहुत ज़ादा stress होने लग जाता है कि ऐसा क्यूं हो रहा है इसका कोई reason पता नहीं चलता है exactly कि ऐसा क्यूं हो रहा है There is no biological cause इस वज़े से आपको difficulties होने लग जाती है लेकिन आप complain करते रहते हो कि आपको वो चीजें महसूस हो रही है ठीक है? ये generally चार टाइप के होता है ये disorder जो है वो चार टाइप का होता है पहला जो है वो है somatization disorder इस disorder में क्या होता है? आपको बहुत time से और बहुत type के symptoms महसूस होते है लेकिन फिर से इसमें कोई आपको disorder नहीं होता है physical disorder या physical disease नहीं होता है so it is characterized by chronic, chronic का मतलब होता है बहुत लंबे time तक ठीक है? तो chronic and multiple somatic symptoms बहुत सारे आपको बॉड़ी में symptoms महसूस होते है इस वज़े से आप doctors के पास बहुत सारे frequent visit करते हो doctor के पास बहुत सारे doctor के पास जाते हो test कराते हो बहुत सारे लेकिन वहाँ पे आपको सारे test वगरा normal आते है तो ये है somatization disorder तो जो हमारे दूसरे टाइप का disorder है वो है illness anxiety disorder इसी को hypochondriasis भी बोला जाता है हमें नाम से बताद चल रहा है illness anxiety anxiety मतलब fear है एक टाइप का और हमें किस चीज़ से fear है illness से हमें डर रहता है disorder में क्या होता है हमें हमेशा डर बना रहता है कि हमें ये बिमारी ना हो जाए या हमें कुछ ऐसा बड़ा बिमारी ना हो जाए जिससे हमारी health खराब हो जाए जिससे मैं मर्ड ना चाहूँ हमेशा इसमें हमें एक fear रहता है कि मुझे ये बिमारी ना हो जाए ठीक है जनरली इसमें क्या होता है हम कभी ऐसा होता है ना कि हम किसी की बिमारी सुन लेते हैं जैसे किसी person ने आपको बोल दिया कि मेरे को ये बिमारी हो गई है और ये बहुत जादा आजकल चल रही है ठीक है और उसके symptoms जाए और आप उस चीज को मतलब वो भली आपको symptoms महसूस नहीं हो रहे थे लेकिन अब आपको वो चीज से महसूस होने लग गई है कि अब तो ये बिमारी हो सकता है मेर को भी है तो आपको मतलब हमीशा अपनी health को लेके अपनी illness को लेकि हमेशा डर बना रहता है ठीक है तो हम इसे बोल सकते है constant worrying about the possibility of illness या फिर anxiety about one's health मतलब इसमें हमें हमेशा डर बना रहता है वरी रहते हैं हमेशा डर बना रहता है कि हमें ये बिमारी जो है वो ना हो जाए ठीक है और हमेशा अपनी health को लेके बहुत जादा चिंता रहती है हमें बहुत जादा fear रहता है कि हमारी health ना खराब हो जाए ठीक है तीसरे जो type का disorder है वो है pain disorder pain disorder में हमें इसमें भी नाम से बता चल रहा है हमें body में pain होता रहते है एक जगे या बहुत सारी जगे body के बहुत सारे parts में हमें pain होने लग जाते है और वो इतना जादा pain होने लग जाते है कि हमें वो physically और mentally distress होने लग जाते है ठीक है so it is characterized by recurring pain pain in one or more parts of the body तो इस वज़े से हमें बहुत जादा दर्द होने लग जाते है और जैसे मैंने पहले भी बता है आपको हम test वगर कराते हैं लेकिन test में क्या निकलता है सब normal निकलता है और हमें इसका कोई cause पता नहीं चल पाता है लेकिन person जो है उसे बहुत जादा pain हो रहा होता है बहुत जादा दर्द हो रहा होता है उसे इस वज़े से mentally distress भी झेलना पड़ता है क्योंकि उसे बहुत जादा क्योंकि वो अपनी daily life में भी concentrate नहीं कर पाता है क्योंकि जब उसे दर्द हो रहा है रोज दर्द हो जा रहा है या बहुत चारी जगे में दर्द हो रहा है तो कैसे concentrate कर पाएगा है ना इस वज़े से उसे भी बहुत जादा stress होने लग जाता है और जो हमारे family members होते है उस person की family members होते है वो भी ये बोलने लग जाते है कि ये तो जूड बोल रहा है क्योंकि जब भी हम test कराते हैं तब सब ये ही बोलते हैं कि normal है doctors भी बोल रहे हैं ये नॉर्मल है तो ये तो जूड बोल रहा है तो सब इस वज़े से भी जो patient है वो अकेला पढ़ जाता है और इस वज़े से भी उसे stress जेलना पढ़ता है चौथा जो type है disorder का है वो है conversion disorder इस disorder में क्या होता है patient को ऐसा लगने लग जाता है कि मेरे किसी body का part वो काम नहीं कर रहा है ठीक है मतलब कि जैसे हमें दिखाई देना बंद हो गया है सुनाई देना बंद हो गया है या फिर हमारे hardware काम नहीं कर रहे है हमें paralysis हो गया है ये सब चीज़े जो हैं disorder में उस patient को महसूस होती है उस person को महसूस होती है so he reports loss of part या फिर all of some body functions such as deafness blindness मतलब यहाँ पे patient पोलता है person मोलता है कि मेरा जो body है मतलब उस person की जो body कोई part है या फिर उसमें से बहुत सारे part जो हैं वो काम करने बंद हो जाते है जैसे कि उसे जैसे कि blindness हो गया deafness हो गया उसे दिखाई देना बंद हो जाता है यह generally कब होता है यह तब होता है जब हम किसी एक stressful situation से गुजर रहे हो या फिर जैसे हमने post-traumatic stress disorder पड़ा था तब किसी traumatic event के बाद हमें ऐसा महिसूस होने लग जाता है कि हम किसी हमारे कोई body part है वो काम नहीं कर रहा है यह सब चीजे generally तब ही होती है जब हम किसी ऐसे traumatic event को experience करते है ठीक है तो यह सब हो गए types अब हम देखेंगे कि इसमें sign या फिर symptoms क्या क्या होते है ठीक है वैसे तो जो भी हमने अभी तक पढ़ा है कि anxiety रहती है या फिर हमें ऐसा लगते हमें pain हो रहा है यह सब symptoms ही है लेकिन फिर भी एक बर हम पढ़ लेते हैं कि symptoms क्या होते है तो जो सबसे main symptom है इसका वो pain ही होता है हमें body में pain महसूस होता है dirt महसूस होने लग जाता है एक जगे या फिर बहुत सारी जगे ठीक है दूसरा है कि हमें shortness of breath हो जाता है हैसास की कमी हो जाती है या फिर हमें ठकान हो जाती है fatigue नस महसूस करते हैं या फिर weakness महसूस करते हैं कमजोरी ठकान यह सब कुछ general चीजें हैं जो इसमें हमें महसूस होती है ठीक है और भी हमें बहुत सारे क्या आने लग जाते हैं negative thoughts आने लग जाते हैं negative feelings आने लग जाती है symptoms related 句 जो हमें symptoms हो रहे होते हैं जैसे दर्ड है खही पे या कुछ भी है या कोई भी physical symptoms है उसके बारे में हम बहुत जादा सोचने लग जाते हैं बहुत जादा उस चीज़ को feel करने लग जाते हैं बहुत जादा negative सोचने लग जाते हैं जिससे हमारा जो stress है वो भी बढ़ जाता है ठीक है फिर है हमें constant fear रहता है about our health हमें हमेशा अपनी health का बहुत जादा डर लगने लग जाता है कि हमारी health खराब ना हो जाए हमारी health हमें health की बारे में हमेशा मतलब बहुत जादा डर लगने लग जाता है हमें जो symptoms हो रहे होता है वो बहुत जादा बड़े लग जाते है हमें ऐसे लगने लग जाता है कि जो हमारे symptoms हैं बहुत जादा serious है हमें बहुत बड़ी कोई बिमारी है जो doctor भी नहीं देख पा रहे है डॉक्टर भी नहीं उसे find कर पा रहे हैं, ठीक है, और हम क्या कराने लग जाते हैं, हम अपने check-ups कराने लग जाते हैं, हम body के, हमारे body के बहुत सारे check-ups कराने लग जाते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता रहते हैं, हमें कि कुछ बीमारी है, हमें हमीशा ऐसा लगता रहते हैं, हमें कुछ बड़ी बिमारी है तो इस वज़े से हम चेक अप्स वगरा कराने लग जाते हैं, टेस्ट वगरा कराने लग जाते हैं, तो यह सब थे कुछ symptoms, अब हम देखेंगे कि इसके causes क्या-क्या हो सकते हैं, मतलब कि किस वज़े से हमें इस disorder हो सकता है, तो पहला तो सबसे बड़ा factor हर एक disorder का यही होता है, genetic, sorry, genetic क्या फिर biological factor, अब genetic में क्या आता है, genetic में मतलब हमारे parents के अंदर भी यह एक disorder का faulty gene था, जो हमारे अंदर भी वो pass हो गया है, या तो हमारे father के अंदर था, या हमारे mother के अंदर था, वो faulty gene हमारे अंदर आ गया है, तो मतलब हमारे parents ने experience करा हो या हो सकता है, उनकी में वो trigger ना हुआ हो, लेकिन हमारे अंदर वो trigger हो गया हो, दूसरा है biological factor, मतलब या तो हमारे body में कोई ऐसे hormone release हो गया हो, पूरे body में, तो यह सब factors आ जाते हैं, biological factor या फिर genetic factor, दूसरा जो बड़ा factor है, वो है, past में कोई negative experience, मतलब हमने कुछ past में ऐसा negative experience करा हो, जिसकी वज़े से हमें ऐसा महसूस होने लग जाते हैं, जिसे मैंने बताया था, conversion disorder, उसमें हमें जादतर किसी traumatic event की वज़े से हमें ऐसा लगने लग जाता है, कि हमारा कोई body part काम नहीं कर रहा है, हमें दिखाई नहीं दे रहा है, हमें सुनाई नहीं दे रहा है, तो generally, कोई ऐसा हमारे साथ बड़ा हाथशा हुआ हो हमारे past में, जिस वज़े से हमें ये सब disorder हो रहे हैं, तीसरा है substance abuse, substance abuse का मतलब होता है, हम किसी चीज़ से addicted हैं, alcohol से, या शराब से, या फिर तबैको से, या फिर cigarette फगरा से, smoke करने से, इन सब के हम addicted हैं, तो तब जब हम addicted होते हैं, तब हमें generally ये सब चीज़े महसूस होने लग जाती हैं, जब हम उनके बिना रहते हैं, ठीक है, for example, बहुत लोग को इतना ज़ादा addiction होता है, कि जब अगर उन्होंने कुछ घंटे, कुछ वो substance नहीं लिया, उन्होंने वो drink नहीं किया, या फिर उन्होंने smoke नहीं किया, तो उन्हें बहुत ज़ादा जो body है, उसमें बेचैनी होने लगती है, pain होने लगता है, तो ये भी एक cause होता है, substance abuse का, तो generally जो भी लोग, जिनको addiction होता है, इन सब चीज़ों का, उनमें भी ये disorder पाया जाता है, ठीक है, तो ये सब कुछ causes थे, इसके somatoform disorders के, अब next है, treatment या फिर therapies, कि हम इस disorder को किस तरह से ठीक कर सकते हैं, किस तरह से control कर सकते हैं, तो treatment जो हम देते हैं, वो इस वज़े से देते हैं, कि जो हमारा disorder है, वो control हो सके, जो भी symptoms हैं, इसमें physical symptoms जो हैं, वो control हो सके, या फिर जो person ये सोचता है, कि उसको हमेशा अपनी health को लेके, fear रहता है, डर रहता है, उस चीज़ को हम इसमें control करते हैं, तो पहला जो है, cognitive behavior therapy, ये बहुत ही famous, कह सकते हैं, या फिर बहुत जाज़ा use होने वाली therapy है, बहुत सारे disorders में ये therapy use होती है, CBT, इसमें क्या होता है, जो भी हमारे negative thoughts होते हैं, उनको identify किया जाता है, और उन negative thoughts को positive thoughts में बदलने की कोशिश की जाती है, और या फिर उन thoughts को कम करने की कोशिश की जाती है, मतलब जो भी हम ये सोचते हैं कि हमें ये illness ना हो जाए, या फिर हमें डर बना रहता है, कि हमें कोई बहुत बड़ी बिमारी है, तो उस चीज़ को, उस thoughts को control किया जाता है इसमें, दूसरा है, दूसरा जो treatment है वो है medication, anti-depressant medication, ये जो medication होती है, इसे हमें इसलिए दिया जाता है, जिससे हमारे जो symptoms हैं, जो physical symptoms हम महसूस कर रहे हैं, pain हैं, ये सब चीज़े, हमारे दर्द वगरा कम हो सकें, ठीक है, हाला कि सिर्फ medication, ठीक नहीं कर देती सब कुछ, लेकिन medication, इसलिए दिया जाती है, जिससे हमारे जो भी physical symptoms हैं, वो कम हो सकें, और उनको ये कम करने में help करती है medication, तो ये सब कुछ treatment थे, तो यहां पर हमारा disorder यहीं पर खतम होता है, तो हमने पढ़ा कि, ये disorder क्या होता है, इसके types क्या क्या होता है, इसके causes क्या क्या होता है, इसके symptoms क्या होता है, और last में हमने पढ़ा कि, इसके treatment कैसे होता है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो like ज़रू करना, और अगर आपको कुछ भी doubt है, इससे related, तो आप comment section में लिख सकते हो, I will try to solve it out, और subscribe ज़रूर करना चानल को, और bell icon को भी ज़रूर प्रेस करना, जिससे आपको notifications मिलती रहें, so that's it for today, thank you for watching,